प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के करीबी नेता और पूर वाया सदिकारी एके शर्मा को उत्तर प्रदेश बिजेपी का नया उपाध्यक्ष बना दिया गया है अर्विन शर्मा कुछ महनों पहले बिजेपी में शामिल हुए थी पिछले दिनों राजनेतिक गलियारों में ये चर्चा हो रही थी कि योगी मंत्री मंडल के विस्तार में एके शर्मा को ग्रिह मंत्री बनाया जा सकता है मुख्यमंत्री योगी आधितिनात के दिली में पीम नरेदर मोदी अग्रही मंत्री अमें चाह से मिलने के बाद भी इन जर्चाओं को बल मिला था हाला कि एके शर्मा को अब पार्टी में नई जिम्मेदारी सौप दी गई है यूपी बिजेपी ने अर्विन शर्मा को अब प्रदेश उपाध्यक्ष पनाया है इसके अलावा विभिन मोर्चो के प्रदेश अध्यक्षों की भी घोशना की गई है उत्तर प्रदेश में बीदे 24 घंटे में कोरोना वायरस के 294 नए मामले सामने आये प्रदेश में सक्री मामलों की कुल संख्या अब 4957 हो गई है प्रदेश में अब तक कुल 16,77,000 से अधिक मरीज कुरोना संक्रमन से मुक्त हो चुके हैं वर्तमान में रिकवरी रेट 98 फीसदी से अधिक है बीदे 24 घंटे में कोरोना के कुल 592 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है इसके अलावा उत्रपदेश में धाई करोण से अधिक लोगों को कोरोना की वैक्सीन लगाई जा चुकी 21 जून से यूपी में कोरोना टिकाकरन का अभियान और तेज किया जाना है और सरकार ने जुलाई के महिने से हर रोज करीब 10 लाख लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष रखा है यूपी बिजेपी संगठन और सरकार की थाह लेने के लिए बिजेपी के राष्टि संगठन महामंत्री बील संतोष फिर से लखनओ के दौरे पर आ रहे हैं बिल संतोष 21 और 22 जून को प्रदेश बिजेपी के ब्राधिकारियों और सरकार के मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे और पता करेंगे कि फिछले दौरों में उन्होंने जितना होमर्ग दिया था उस पर काम हुआ उस पर कितना काम हुआ है बिल संतोष इसके पहले 31 मई को राजधानी आये थे और 2 जून तक लखनव में ही थे बिल संतोष ने पिछले दौरे में यूपी बिजेपी और सरकार को लक्ष दिया था कि वो कारेकरताओं की जिनता करे कुरोना ने जिन कारेकरताओं की जान लिए है संगठन के नेता उनके घर जाएं और उनके परिवार की हर संभव मदद करें यूपी में योगी सरकार अब लोगों का टीका करन कराने के लिए उन्हें निमंत्रन पत्र भीजेगी आम अंत्रन पत्र पर टिका करण की तिथी और स्थान लिखा होगा उत्तरपदिश सरकार ने जुलाई से हर दिन 10 लाग से अधिक लोगों का टिका करण का लक्ष निर्धारित किया योगी सरकार ने अपने व्यापक अभियान के तहट जुन के पहले 14 दिनों में ही प्रदेश के 50 लाग से अधिक लोगों का वैक्सिनेशन कराया है योगी सरकार ने जुन में एक करण लोगों के वैक्सिनेशन का लक्ष निर्धारित किया था 14 जून को जारी बयान के मुताबिक यूपी में लक्ष के सापेक्ष 50 लाग से अधिक लोगों का वैक्सिनेशन कराया जा चुक है उत्रपदेश में शुक्रवार के बाद शनिवार को भी राजधानी लखनव से लेकर तमाम हिस्सों में बारिश की खबरें सामने आई कई इलाकों में सड़कों पर जल जमाओं के कारणों को परिशानी का सामना भी करना पड़ा है मौसम विभाग के अनुसार शनिवार से यूपी में मौनसून रफ्तार पकड़ेगा और लखनव के अलावा कई हिस्सों में जमा जम बारिश भी होगी इससे पहले शुक्रवार को लखनव और कानपुर में दिन भर बारिश होती रही आंचलिक मौसम केंडर के निदेशक जेपी गुपता ने कहा है कि मौनसून शनिवार से रफ्तार पकड़ेगा लखनव समेथ पुर्वांचल के तमाम जिलों में अगले कुछ दिनों में तेज बारिश होने की संभावना जदाई गई